हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगी रेमिजीज फोर ग्लोइंग स्केप पहला उप्चार है तक त्वाचा के लिए नीमू और शैद का मिश्ण काफी फाइदे मन्द है ये त्वाचा की गंदगी को साफ करता है दूसरी टिप है संत्रे के छिलके को दूप पे सुखाएं और मिक्सर में पीस कर पाउडर बना दे अब एक टेबल स्पून पाउडर में एक टेबल स्पून दही को मिला कर पेस बना ले और चेहरे पर लगाएं बीस मिनट बार जब इसे सूख जाए तो गुनगुने पानी से से दोले इससे स्किन को गोल्डन गुलू मिलेगा तीसरी टिप है टमाटर को मिक्सर में पीस ले इसमें आधा टेबल स्पून शक्कर डाल कर अच्छी तरह मिलाएं और चेहरे पर एपलाई करें पंद्रा मिनट बार ठंडे पानी से अपना चेहरा दोले इससे त्वचा नाचुरली ग्लो करेंगी अगले टिप है पके हुए केले को छिल कर मसल ले इसमें तीन टेबल स्पून पका हुआ पपीता मसल कर मिलाएं फिर चेहरे पर एपलाई करें 20-25 मिनट बार ठंडे पानी से अपना चेहरा दोले इस स्किन टाइट होती है और नाचुरली ग्लो करती है अगले टिप है त्वचा में नमी भरने के लिए आपको बटर फूट का जूस पीना चाहिए यह त्वचा में अंदर से ही चमक लाता है अगला उपाई है एक टेबल स्पून दूद में थोड़ा सा केसर डाल कर 6 घंटे के लिए भिगो कर रख दे इसमें एक टेबल स्पून शेहर भी मिलाए जब फेस पे गाड़ा हो जाए तो इसे चेहरे पर लगाए 20 मिनट बार ठंडे पानी से अपना चेहरा दोले इससे आ गुलाब की पंकड़ियों से त्वचा की रंगत निखरती है अगली टिप है अनार में आंटी ऑक्सिजेंट पाया जाता है जो कि त्वचा में आई किसी भी प्रतार की चोट और खरोज को जल्दी से मददकार होती है इसको पीने से खून भी बढ़ता है इसलिए त्वचा को लाल दिखाने के लिए सायक होता है नेक्स टिप है दो टी स्पून बेसन में एक टी स्पून दूद और एक टी स्पून ऑलिव ऑल्ल मिलाए फिर चहरे को गुलाब जल से दूए और फ्रीज पेक लगा ले बीस मिनिट बाद गुन-गुने पानी से अपना चहरा दो लें सिस्किन ग्लो करें और ब्लाक हैट की शिकायक भी आपकी दूर हो जाएगी नेक्स टिप है सेप को छिलकर काट लें अब मिक्सर में एक टेबल स्पून शेहत सहित सेप डार कर बारिक पीस लें इसे चहरे पर लगाए और पंद्रे मिन्ट बाद अब चहरा सूख जाने पर छंडे पानी से से धोले तो अच्छा में एक नई चमक आपको देखने को मिलें लास्ट टिप है एक चमच प्याद का रस एक चमच मुल्कानी मित्टी और एक चमच शेहत इन सब को मिला कर चहरे पर लगाए चहरे के दाग धबे इससे दूर हो जाते हैं तांक यू स्टो कर दो